कि दो दिन की ग्रुप केंपिंग के बाद आज हम लोग कर रहे हैं यहां से अपना पैक अप बाई बाई टू एवरीवन राइगारा शेरा वालिदा बहुत सचे दर्बार कीज़ें सर गाड़ी को ऐसे चमकाते हैं सा सुतरी होनी चीए गाड़ी हमारा गाओं अब किसी दूस टमाटर गोबी मूली हो गहरा सब कुछ है अंदर फ्रूट्स भी हैं लेक के बैक साइड पे पूरे देवदारी देवदार हैं कुल्चा पार्टी होने लगी है एक कुंड है माता दुर्गा कुंड बिलकुल रिलाक्स मूड में अगर आप रहना चाहते हैं तो आपके एक नई सुबह के साथ आप सभी को प्यार भरा रमिश्कार दो दिन की ग्रूप केंपिंग के बाद आज हम लोग कर रहे हैं यहां से अपना पैक अप और इसके बाद सब लोग अलग अलग दिशाओं में निकल जाएंगे देखते हैं हम लोगों के साथ कितने लोग नेक्स ही पैकिंग हो गई है ओनिंग को हमने सबसे एंड में पैक किया क्योंकि बारिश का मौसम था और इस से थोड़ा सा समान हमारा धका हुआ था और इसको पैक करके हम भी रेडी होते हैं चलने के लिए एक गाड़ी की बैटरी डिस्चार्ज हो गई है और वो स्टार्ट नहीं यह करा शेरा वाली दा वो सचे दर्वार की जैए देखो यह प्रॉब्लम्स भी आज आती है कभी-कभी कैम्पिंग में तो हम लोग आपस में इतने हैल्फूल हैं देखो सारे आत्मी खड़े हुए आदे गंटे से तैयारी कर रहे थे कैसे स्टार्ट करें कैसे बिल्कुल वैसे यह रखनी चाहिए बहुत बहुत जरूरी है यह जमपर के बल यह भी सीखने को मिला एक हम भी लेकर रखेंगे सब लोग कितने खुश हो गया है एक बंदे की प्राब्लम सॉल्व करने के लिए सब इकटे हो जाते हैं बहुत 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 नीरस तो टेक्निक तो फ्रेंड्स आज सबका अपने अपना डेस्टनेशन पर वापस जाने का टाइम हो गया है लगबग 70 परसंट गाड़ियां निकल गई हैं कुछ गाड़ियां बची हैं सब लोग अब एक दूसरे से बिछड रहे हैं तो बहुत दुख हो रहा है अभी कुछ लोग तो ही क होता लगना चाहिए कि हाँ गाड़ी निकल रही है तो फ्रेंड्स हमारा गाओं अब किसी दूसरे जगह जाकर बसने वाला है यहां पर हमने जो दो दिन की केंपिंग की उसमें बहुत मजा आया अब सब गाड़ियां लग गई हैं लाइन में और सब कतार में निकलेंगी ल यह गाड़ियों की ट्रेंड दो दिन की केंपिंग खतां करने के बाद अब लोग अब हम जा रहे हैं आगे मैकलोड गंच उसमें भी कुछ गाड़ियां हमारे साथ रहेंगी देखते हैं कितने लोग हमारे साथ महां पर मैकलोड गंच जाइन करते हैं और आगे का हाल हम वग बढ़िया नदी पड़िये अभी सब कमन कर रहे हैं नीचे उतर जाएं सब चल पड़े हैं नहने के लिए लोग जा रहे हैं नदी पर नहने के लिए और बीच में आगे हैं खचर ध्यान से दुलत्ती भी लग जाती है करकी यह ब्रिज के नीचे से नदी बहा रही है और हम लोगों ने जैसे ही नदी देखी तो कैम्पिंग में सबसे बड़ा वह होता है कि जो भी अपॉचुनिटी मिले उसको फट आप कैच कर लो क्योंकि हम लोग कल नहाए नही थे और गर्मी काफी थी उपर तो यहां इतना सारा पानी देखके और सब लोगों का मन कर गया है कि पहले नहा लेते हैं यहांपर ध्यान से आना भई कि अधिया रहे हैं आधिया है अधिया लगा अधिया हर हर गंगे अधिया नहा लिया पर भाहर आने का मन नहीं कर रहा है तंडे तंडे पानी में अपना हुआँ जो लिया यहांपर ग्रूप में हो रहे हैं वाटर फन और फूल एंजायमेंट है है वाइड्यों शांट आरह ए रहा है छोड़ा यह रहा झरह है ऐरा आ अधिया अधिया-ट्रो दोगए मज़ और वह ओवर्लेंडिंग कम्यूनिटी जिन्दावार उर्ष पैशन और मज़ा पैशन ऐसा कि पानी के इंदर खड़े होके ड्रोन उड़ाने की तयारी कर रहे है भाई साब यह भी टेंशन नहीं कि पानी से कुछ खराब होगा यह क्या होगा ड्रोन है कर चाएं है देको जी फस्तर टाइम किसी नहीं वड़ाया होगा पानी में जरोन यह जया ज़ाएंड आप्तेशच्ट जर्ण गोजै कुछा कि अधिको गोजै कि आ खांग दो प्रोग्राम बन गया अब नड़ी में केम्पिंग करेंगे और मेकलोड गंज को आते हुए एक्स्प्लोर करेंगे और वहाँ पहुच रहे हैं केम्पिंग के लिए थोड़ी सब्सक्राइब ले लेते हैं आगे जाके मिले नहीं मिले यहां पर बहुत फ्रेश लग रहे हैं टमाटर गोबी मूली और सब कुछ है अंदर फूर्ट्स भी हैं बनाना पहले ले लेते हैं वेजी टेबल्स तो फ्र लेक के बैक साइड पर पूरे देवदारी देवदार हैं बहुत ही अल्टिमेट सीन हैं कह सकते हैं नेचर इस एट इस बेस्ट और मौसम भी कुछ यहां कूल कूल हो गया ठंडा जैसे नीचे धरमशाला से नीचे हम लोग रुके हुए थे वहां पर काफी गर्मी थी और प आप पौक से ही आइडिया लगता है कि मौसम कितना ठंडा हो गया है ठंडी ठंडी अवा आ रही हैं अलके-लके-बादल है अलके-देवदारी देवदार यहां पर तो एनिमस भी इतना रिलाक्स फील कर रहे हैं अराम से लेटे हुए हैं एक दम से वैदर का इतना चेंज आ गया ना लगबग 20 किलोमीटर धरमशाला से आगे हम लोग आये हैं और वैदर में बिलकुल ही जमीन आसमान का फर्क है हम लोग लगबग 28 टेंपरेचर से यहां आएं और यहां लग रहा है कि दस से बारा ही बिगरी टेंपरेचर होगा यहां पर अच्छा ठंड़ ठंड़ लग रहा कूल और उदर हमारी गाड़ियां लग गई हैं पार्किंग में यह देखिए आप चार दर देवदार है तब ही ठंड़ मौसम होगा आपको देवदार दिखाई देंगे तब ही तो कश्मीर में इतना देवदार दिखाई देता है क्योंकि ठंड़ रहता है मौसम वहां पर देखिए यहां मज़ा भी आ रहा है कुछ ब्लॉग बनाने का कि I haven't from the Piece करने के बाद आब बन रही अच्चा है और अज कर आज कोछा पार्टी करने के सबसे पहले जितना इनके पतीले में आ सकती ने चाय पूरी भरके बनाते हैं और किसी को नि छोड़ते हैं बहुत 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 और नीरत जी का कप काफी बड़ा और सॉलिड है विशाल यह मतलब खराब नहीं होने दें किसी की चाह एक कुंड है माता अधिस्तान है यह माता दुर्गा कुंड है जै माता जै माता रानू इस कुंड का पानी यह यहां से होते हुए वो डल लेक में जाता है तो इस वज़े से डल लेक को भी काफी पवित्र माना जाता है तो लोग इसमें शनान भी करते हैं चट्टा भी मारते है पानी का बहुत ही पवित्र लेक है यह डल जील में फन और एंजायमेंट करके हम लोग जा रहे हैं अब नड़ी जहां की नीचे बहुती स्ट्रीप रोड है अभी जाने में तो नीचे उतर रहे हैं तो गाड़ी अराम से चल रही हैं आने में काफी दिक्कत हो सकती क्योंकि बहुती स्ट्रीप है और अगर सामने से तो रोड चोड़ी भी कम है परिशानी का कारण हो सकता है लेकिन व्यू इतने जवरदस्त है अल्टिमेट की गाड़ी ड्राइब करने में भी मज़ा आ रहा है और सीन देखने में भी बहुत ही आनन्द आ रहा है और हम जितना कोशिश करते हैं ना कि आफ रोडिंग ना हो हम ऐसे चक्कर में पढ़ते हैं कि आफ रोडिंग हमें मिली जाती है एक तो स्ट्रीप और उपर से टोटी हुई रोड और हमारी ये फ्रंट वील ड्राइव इसलिए थोड़ी वो लगती है धर नहीं लगता बट सेंसिबल नहीं है ऐसे में जाना पर जब ग्रूप में होते ह जाल रहा है तो साथ में मजबूरी है चल नहीं है ये ग्रूप में हमारी गाड़ी आ जा रही है यहां पर थोड़ा प्लेन आ गया अधर्वाइस बिल्कुल स्ट्रीट था पीछे कुछ गाड़ी आ गया है और शायद कुछ पीछे है पीछे दरबाई भी नहीं होनी पर दे साब यह देखो जरा यहां लैंड स्लाइडी हो रखी है पूरे पुरा पत्थर वहा रखें नीचे एक अच्छी बात है कि अभी टाइम जाता नहीं हुआ है अब बद ताड़े तीन बजे है अगर थोड़ा अंधेरे का होता तो तब तो मैं कहीं साइड पे लगा देता गा का लेकिन सीनिक ब्यूटी बहुत ही अलग है और अल्टीमेट है ऐसी थोड़ना सब जने लोग ही माचल गूमने के लिए चलते हैं जबरदस्त आप रोड़िंग होगी है ऐसको ऐसे में आने के लिए तो रियर बील हो या फॉर भाई फॉर ही है इसमें आने लाए तो अभी गिली जगा है स्ट्रीप पे अगर गिल हो तो स्लिप भी माहता ना पूस तो रहे हैं को गाड़ी वाले वह वह आगे वह वाले हैं अब बहुत ही मेहनत के बाद हमारी गाड़ियां कुछ एडजेस हो गई है अभी भी शाह देख रहे गई है यहां पर पार्किंग का स्पेस भी नहीं है नो डाउट व्यू अच्छा है पर यह गाड़ी जैसे तैसे करके गुसेड दी गई है व्यू दिखाता हूं मैं आपको यह तो निट्डी से जाओगे ना यह एक रिवर स्ट्रीम आ रही है उपर से वह देखिए बिल्कुल रिलैक्स मूड में अगर आप रहना चाहते हैं तो आपके लिए ही यह जगे बनी है तो क्योंकि गाड़ियां स्ट्रीप और आफ रोडिंग होने के कारण बहुत काम आती है यहां पर मस्क ब्यूटी है मस्क लाजवाब यह देखिए पुल रेस्ट मॉड में हैं लोग यहां पर और यह भीम गाय पत्थर डे टू रिवर लिखाओ इस पर अब उपर देखने कुछ कैम्पिंग की एक साइड बताईगे अगर वहां ठीक लगेगा तो अपने टेंट ले जाएंगे उपर अगर गाड़ी में रुकने का बना तो गाड़ी में रुक जाएंगे जब हम लोग ग्रूप में कहीं कैम्पिंग करते हैं तो डिसीजन ग्रूप का होता है तो अभी हम सब लोग उपर मीटिंग कर रहे हैं जाके और देखते हैं कि कैम्प उपर लगाना है या अपने अपनी गाड़ीों में रुकना है और आप से मिलेंगे नेक्स वीडियो में अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आ रही हैं तो प्लीज सब्सक्राइब आवर चैनल और शेर दा वीडियो तो मिलते हैं नेक्स व्लोग में बाई बाई और टेक केर